है आप सभी का industrial Vlogs के एक नए और बेहतरीन वीडियो में। आज के वीडियो में हम जॉब हायरिंग की बात करेंगे और ये जॉब हायरिंग इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अभी रात के एक बज के सत्तर मिनट पर मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। कब अपलोड होगा I don't know, but मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि ये रात में ही अपलोड हो जाए। दूसरी चीज़, मैं इतनी रात में इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इसमें तीन चार वैकेंसीज ऐसी हैं, सिर्फ तीन वैकेंसी मैं उठाया हूँ और ये तीनों ऐसी हैं जिसमें फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों कर सकते हैं। एक जो वैकेंसी है वो इतनी अच्छी है जिसमें उन्होंने सीधा बोला है कि मुझे, उन्होंने साफ-साफ बोल दिया है कि मुझे ट्रेनी चाहिए। तो ये मोस्ट, मोस्ट यूजफुल है एक अप्रेंटिस के लिए, एक फ्रेशर के लिए। इसी तरीके की जॉब वीडियोस तो मैं लेकर के आता ही रहता हूँ। आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। We have opening the OEG India Limited Gujarat. Gujarat में ये एक नई कंपनी खोल रहे हैं। लोकेशन दो गुणे पैंसठ megawatt C P P I R C F B C boiler thermal power plant operation and maintenance company. Interested candidate send update resume mail I D Manohar Rao at the rate O E G India dot com. मैं सारा कुछ मिटा देता हूँ और इस बात को खूब ध्यान से समझ लीजिए कि इनका मेल आईडी क्या है, Manohar Rao at the rate O E G India dot com. Below vacancies boiler desk engineer पाँच से दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए सी एफ बी सी बॉयलर का, और पाँच वैकेंसीज है। टरबाइन desk इंजीनियर का तीन से आठ साल की एक्सपीरियंस, एन पी टी आई के साथ साथ A B B Siemens turbine चलाने का एक्सपीरियंस चार साल का, चार vacancies sorry. Senior engineer instrument का आठ से तेरह साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, पीएलसी और एबीबी का डीसीएस उसकी भी अच्छी जानकारी होनी चाहिए। इंजीनियर इंस्ट्रूमेंट चार से सात साल का एक्सपीरियंस, साथ ही साथ इनको पीएलसी, एबीबी और डीसीएस की अच्छी जानकारी होनी चाहिए। सीनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल तीन से आठ साल, बी ट्रिपल ई ये होना चाहिए। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर चार से सात साल, B triple E. M I S performance engineer ये पाँच से दस साल, operation and experience deep must. Shift chemist BSc होना चाहिए, इनको ऑपरेशन आना चाहिए। इलेक्ट्रिकल टेक्नीशियन तीन से पाँच साल का डिप्लोमा होना चाहिए। मैकेनिकल हेड पंद्रह से बीस साल का बीटीजी या BOP, A, AHP, CHP, WTP operator department का होना चाहिए। Note, share job opening to your friends looking for the thermal power plant industries. बहुत ही ज़्यादा मोस्ट वेयरेबल है। एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि इनका जो ईमेल आईडी है वो Manohar Rao at the rate O E G India dot com है। इस पर आप लोग जल्दी से जल्दी अपना रिज्यूम सेंड करके संपर्क कर लें।
अगला देखते हैं अर्जेंट हायरिंग। ये अर्जेंट हायरिंग है, इसमें आप ये वाली और ये वाली पोस्ट जो है वो आप अपने रिश्तेदारों को बता दीजिएगा। हम आगे इंजीनियरिंग की बात करते हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियर दो क्वांटिटी इनको चाहिए, इनके पास खुद की बाइक होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि ये कंपनी के बाहर आपको रहने का व्यवस्था देंगे। इलेक्ट्रीशियन दो चाहिए, ऑफिस बॉय एक चाहिए जो कि ग्रेजुएट होना चाहिए और बाइक कंपलसरी है। अप्रेंटिस इंजीनियर इलेक्ट्रिकल, ये मैं कहना चाह रहा था कि इनको एक अप्रेंटिस इंजीनियर भी चाहिए। मैं कहता हूँ जॉब शुरू करने के लिए कुछ भी मिल जाए आप लग जाइए। अगर ये अप्रेंटिस इंजीनियर कह रहे हैं तो इंजीनियर के नाम पर ही ये कम से कम तो पंद्रह हज़ार देंगे ही देंगे। दूसरी बात, मुझसे कमेंट्स में कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, कई सारे ऐसे लोग हैं जो ये पूछते हैं कि सर जॉब शुरू कैसे करें, एक्सपीरियंस कैसे प्राप्त करें। एक फैजाबाद अयोध्या साइड के बंदे हैं, वो कंटिन्यूसली ये कमेंट करते रहते हैं कि सर हम किस तरीके से एक्सपीरियंस को प्राप्त करें। देखिए भाई, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये जो अप्रेंटिस इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का है या अन्य किसी भी डिपार्टमेंट का है, इसमें एक बार आप अप्लाई करिए। दूसरी चीज़ और कि <clears throat> कभी भी जब कभी भी एक्सपीरियंस की बात आती है तो ज़रूरी नहीं है कि आपको एक्सपीरियंस दस पंद्रह साल के एक्सपीरियंस की बात हो रही है। वो एक साल का भी हो सकता है, अप्रेंटिस हो सकता है, दो साल का हो सकता है, तीन साल का हो सकता है। ज़रूरी है कि आप इंडस्ट्री से जुड़े हुए हों। और मेरी बात मानिए, अगर आप किसी भी इंडस्ट्री में एंट्री लेते हैं ना, तो इंडस्ट्री में एंट्री लेते ही आपको कहीं ना कहीं से बीसों लिंक मिल जाएंगे जो आपको जॉब दिला देते हैं। चलिए, एक ग्राफिक डिजाइनर इनको चाहिए, एक चाहिए। ये सभी इंडस्ट्रियल कैंडिडेट जो हैं, इस बात को ध्यान दीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है। Info at the rate Waspa dot in पर कर सकते हैं या इनके विजिट कर लीजिए इनके ऑफिस पर, वास्पा इंजीनियरिंग सर्विसेज दो सौ तीन मांझी नगर नहारे पुणे, ये इनका मोबाइल नंबर है। दोस्तों ये वाला जो सेक्शन है, ये वाला सेक्शन आप ढंग ढंग से देख लीजिए, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो करना है करिए। इसमें आप खुला ऑफर मिल रहा है, ये आप खुद जा करके भी अपने जॉब की तैयारी या उनको ले सकते हैं, सेलेक्ट हो सकते हैं। अब आ गया हमारा सबसे बेहतरीन जॉब। सबसे बेहतरीन इसलिए क्योंकि ये जूनियर इंजीनियर ट्रेनी का जॉब है और मैं इसी जॉब की बात कर रहा था। इसी जॉब के लिए मैं इतनी रात में वीडियो शूट कर रहा हूँ ताकि आप लोगों के लिए डिले ना हो। ये अभी अभी मेरे पास आया है, टाटा स्टील लिमिटेड कंपनी का है और ये जूनियर इंजीनियर ट्रेनी इनको चाहिए 2023 बैच का। मेरे भाई, अगर आप टाटा जैसे कंपनी से ही अपनी जॉब को शुरू करते हो, चाहे वो ट्रेनी में ही क्यों ना रहो, आप बहुत अच्छे जगह पर जा सकते हो थोड़ा सा एफर्ट डाल के। तो मेरी मानो तो एक बार आप इस वीडियो को पूरा देखो और इसको ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करो। नहीं होता है कोई गम नहीं, लेकिन एक बार अप्लाई ज़रूर करना। मेरे कहने पर अप्लाई करो, लेकिन करो। देखिए, सबसे मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए हम बात कर लेते हैं डिप्लोमा की।
अब डिप्लोमा में ये क्या कह रहे हैं कि तीन से चार साल का फुल टाइम डिग्री या diploma mechanical, electrical, electronic, instrument, metallurgy, ceramic, chemical and civil engineering के थ्रू होना चाहिए। दोस्तों, ये जो ट्रेनिंग इंजीनियर का वैकेंसी है ये किसी एक स्पेसिफिक डिपार्टमेंट का नहीं है, ये electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical, civil engineer आदि सभी के लिए है। या फिर डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स में होना चाहिए, R D Tata education centre Jamshedpur से होना चाहिए, या diploma in electronics and meta electronics J N से, गोपाल नगर से, और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स मेटलर्जी के लिए ये टाटा स्टील टेक्निकल इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। दोस्तों, टाटा की मैं क्यों कह रहा हूँ कि टाटा में जॉब करिए, इसीलिए टाटा में जॉब करते हैं तो आपके सगे संबंधी आप पर जो आश्रित हैं उनके लिए अलग से छूट देता है टाटा। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो तीन सेक्शंस आप देख रहे हैं ये छूट वाले सेक्शंस हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। आगे बढ़ते हैं, ये पढ़ लीजिए, ये क्या कहना चाह रहे हैं। Candidate in final year of their academic session landing to award degree and diploma by July 2023 are also eligible to apply. अब इससे अच्छी बात आप क्या करेंगे, the selected candidate must be submitted certificate for complementation degree diploma thirty first August 2023। Trainee those selected student who fail in their degree and programmable unable to process their thirty first and terminated. इनके कहने का मतलब ये है अगर आप सेलेक्टेड हैं तो इकतीस अगस्त से आपकी ट्रेनिंग शुरू हो जाएगी। डोमिसाइल आपको दे देना चाहिए, उड़ीसा का होना चाहिए, डोमिसाइल आप बनवा लीजिएगा, ये तो बहुत आम बात है। मार्क्स जो है वो मिनिमम सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, फीमेल के लिए मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट। अब यहाँ पर भी है एस सी एस टी और ट्रांसजेंडर का भी अलग अलग है। एज एक जनवरी दो उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार छः तक, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से दो हज़ार छः तक। मैं ये बात नहीं करना चाहता हूँ, अब साला प्राइवेट में भी आ गई है, देख लीजिए। ट्वेल्व मंथ्स की ड्यूटी है, सबसे अच्छी बात है। फिजिकल स्ट्रेंथ भी ये ले रहे हैं और पंद्रह हज़ार की सैलरी पर मंथ दे रहे हैं। फ्री हॉस्टल एकोमोडेशन, फूड और ये सारी चीज़ें दे रहे हैं। तो भैया किसी तरीके से सेलेक्ट हो जाओ और एक बार इसमें गए तो फिर मुड़ के नहीं देखना है। अप्लाई कैसे करना है ये इसका पूरा प्रोसेस है। अब देख लीजिए, मैं इसको आपको समझा देना चाहता हूँ। लॉगिन कर लीजिए पहले Tata steel dot com careers पर। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर एप्लीकेशन टैब पर क्लिक करिए। अब उसके बाद रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके ये सारी चीज़ों का फॉर्म फिल कर सकते हैं। मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा फॉर्म को फिल करने की वीडियो जो बेहतरीन ढंग से होगी आपके इस पर। अगर आप चाहते हो इसमें सेलेक्ट होना तो मुझे कमेंट करो, तो मैं आपको एक फॉर्म फिलिंग का भी वीडियो ला करके दूंगा। ठीक है दोस्तों, चलिए ये बहुत ही ज़्यादा important था, तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए खूब हेल्पफुल रही होगी। और रही बात आगे आने वाले वीडियोस की, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, इसी तरीके के वीडियोस मिलते रहेंगे। Thanks for watching this one.